तो भाई आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि नाचुरली एस्पिरेटेड इंजिन जादा बेटर है या फिर तर्बो इंजिन जादा बेटर होते हैं तो यह आज की वीडियो का टॉपिक और इस पूरी की पूरी वीडियो को मैंने 5 सेक्शन में कवर करा है जिसके अंदर सबसे पहले हम बात करेंगे performance की, mileage की, reliability की, cost of the engine and maintenance तो यह 5 सेक्शन में इस पूरी वीडियो को कवर करने वाले हैं बट इस वीडियो के सेक्शन को कवर करने से पहले आपके लिए जानना बहुत जरूरी है कि यह दोनों इंजिन काम कैसे करते हैं इनकी basic functionality होती कैसी है तो देखे जो naturally aspirated engine होता है, जैसे कि इसके word में ही आ रहा है naturally aspirated तो इसके अंदर जो air का intake है, cylinder के अंदर जो air जा रही है, वो natural तरीके से अंदर जाती है और वहाँ पर fuel जो है अंदर input होता है, fuel injector से और जिसकी बात combustion होता है, power generate होती है और जो excess gases होती है, वो exhaust pipe के थुरू बाहर निकल जाती है तो ये पूरा का पूरा process जो होता है, बहुत जल्दी होता है आपके cylinders के अंदर, तो ये होता है naturally aspirated engines के अंदर अब जो turbo engine होते हैं, उसके अंदर एक additional turbine लगा होता है जिसकी वजह से इसका नाम पड़ा है turbo engine तो इनका काम क्या होता है, इस turbine का जो काम होता है वो जो excess gases बाहर निकल रही है, उनको वापस से forcefully जो है वो cylinder के अंदर push करता है, जिसकी वजह से आपको जादा push मिलता है जादा power मिलती है, और बहुत ही कम gases बाहर निकलती है majority of the gases वापस से push करी जाती है और उसके बाद आपको एकदम से pull और performance आपको उतने ही fuel में मिल जाती है तो देखे, ये दो difference होते हैं, दोनों ही engine के अंदर I hope आपको समझ में आ गया होगा अब हम चलते हैं अपने 5 sections में और मैं आपको बताता हूँ, आपके लिए कौन सा engine जादा suitable रहेगा तो चलिए without wasting time, let's start the video सबसे पहले बात करते हैं, गाड़ी की performance की कौन सा engine आपको जादा अची performance देता है तो I think ये बहुत ही जादा basic है आप लोगों को मालुम होगा कि जो turbo engines होते हैं वो आपको जादा power generate करके देते हैं जब भी आपकी requirement होती है तो 2000 या 3000 के उपर turbo kick in करता है जैसे ही आप accelerate करते हैं एकदम से आपको pull मिलता है तो ये होता क्यूं है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि जो excess gases होती है वो वापिस से forcefully cylinder में push करी जाती है जिसकी वजह से आपको एकदम से पुल मिलता है तो performance आपको turbo engine के अंदर जादा अच्छी मिल जाती है आपने notice करा होगा कि काफी companies छोटे engine मतला 1000cc के अंदर आपको turbine turbo engine लगा के देती है जिसकी वजह से आपको जादा अच्छी performance मिल पाती है compared to 1.2 liter का engine या फिर 1.5 liter का engine अगर हम बात करें Hyundai की venue की उसके अंदर दोनों engine options आते है 1.2 naturally aspirated engine भी आता है और 1 liter का turbo engine भी आता है तो जो 1 liter का turbo engine है वो तकरीबन 117-118 BHT produce करता है और वहीं पर naturally aspirated जो 1.2 liter का है वो तकरीबन 82 BHT के आसपास जो है produce करता है तो आप ये समझ सकते हैं कि दोनों मेंसे जो है अगर छोटा engine भी है तब भी आपको जादा अच्छी performance मिल जाएगी टर्बो एंजिन के अंदर compare to naturally aspirated engine तो जो लोग जादा highway वगएरा पर drive करते हैं जिनको जादा power चाहिए जादा pull चाहिए जब भी उनकी requirement हो तो वो जो है टर्बो एंजिन के साथ जा सकते हैं उनके लिए वो एक better choice रहने वाली है तो दोनों एंजिन में से कौन सा एंजिन आपको जादा अच्छी mileage निकाल के देगा तो काफी लोग के myth रहते हैं कि जो टर्बो एंजिन होते हैं उसके अंदर क्योंकि टर्बो होता है और sudden power हमको मिलती है तो वहाँ पर mileage हमको कम मिलती है तो ऐसा नहीं है ये केवल एक myth है तर्बो एंजिन जैसे मैंने आपको बताया है जो functionality मैंने आपको इस पूरे process की बताई थी कि तर्बो एंजिन काम कैसे करता है जो additional जो gases बाहर की और निकल रही होती है उनको forcefully जो है अंदर पुश करता है जिसके वज़ा से आपको ज़्यादा power मिलती है तो fuel का जो consumption है वो तो उतना ही हुआ जो gases बाहर निकल रही थी उनको वापस से push किया गया जिसके वज़ा से आपको ज़्यादा power मिल पाई तो ये होता है पूरा का पूरा turbo engine का process जिसके वज़ा से आपका जो fuel consumption है वो ज़्यादा नहीं waste होता और आपको ज़्यादा अच्छी power मिल पाती है और accordingly आपको mileage भी ज़्यादा better आपकी गाड़ी आपको दे पाती है क्योंकि companies जो है वो छोटे cylinder के साथ में आपको turbo engine provide करती है तो जब आपको छोटा cylinder आपकी गाड़ी में दिया जाता है तो automatically आपको ज़्यादा अच्छी mileage मिल पाती है और performance भी मिल पाती है जब भी आपको चाहिए होती है तो तीसरे point की बात करें कि reliability कौन से engine की ज़्यादा बहतर है तो देखिए अगर आपको गाड़ी लंबे समय तक रखनी है आपको जो है 10-12 साल-15 साल तक अपनी गाड़ी को चलाना है तो आपको naturally aspirated engine लेना चाहिए because उसकी reliability ज़्यादा लंबी होती है क्योंकि पूरा का पूरा process जो होता है वो natural तरीके से होता है जहाँ पर भी engine के साथ छेड़ छाड़ होती है forcefully जो है चीज़े push करी जाती है वहाँ पर कहीं न कहीं जो है engine पर effect पड़ता है बट धिरे-धिरे time के साथ engines और refine होते जा रहे हैं companies इस पर काम कर रही है तो आने वाले time में I'm sure turbo engines भी जो है जादा reliable हो पाएंगे बट अभी के लिए फिलाल जो है अभी naturally aspirated engines जो है वो जादा reliable है for longer runs तो अगर आपको लंबे समय तक गाड़ी रखनी है 12-15 साल तक रखनी है तो आपको naturally aspirated engine रखना चाहिए लेना चाहिए बट अगर आप सोच रहे हैं तो देखिए naturally aspirated जितनी भी चीज़े मैंना आपको बताया natural तरीके से होंगी उसमें wear and tear कम होगा और उसकी maintenance जो है हमेशा low ही रहेगी पर जहां पर turbo engine की बात करें क्योंकि forcefully कोई चीज़ों को push करा जा रहा है और जिसकी वज़ा से अंदर combustion chamber में थोड़ा बहुत wear tear होता है जिसकी वज़ा से वहां पर जादा maintenance की जरुष पड़ती है तो इस case में simple answer यह है कि turbo engine जो है वो comparatively थोड़ा सा जादा maintenance मांगता है और उसकी life भी कम रहती है और वहीं पर जो naturally aspirated engine है वो लंबे समय तक चलते हैं जादा तर naturally aspirated engines होते हैं महीं पर turbo engines जो है वो जादा maintenance में मांगते हैं और उनकी जो reliability है वो भी थोड़ी सी कम होती है compare to naturally aspirated engines तो अगर हम बात करें कि दोनों engine में से कौन सा engine जादा महेंगा आता है तो इस particular question का answer आपको जो है price list में मिल जाएगा अगर हम उसी Hyundai Venue की बात करें जो मैंने आपको पहले बोला था Hyundai Venue 1.2 का base model तकरीबन 9 लाग के आसपास आपको मिल जाता है वहीं पर जो इसका turbo engine है turbo का जो base model है वो तकरीबन 11.5 या पौने 12 के आसपास आपको मिलता है तकरीबन 2 लाग के आसपास का फरक है आपका turbo engine और naturally aspirated engine के अंदर तो यहाँ पर जो additional turbo की kit जो fit करी गई है गाड़ी के अंदर उसकी वजह से तर्बो कार्स की जो price है वो जादा बढ़ जाते है बढ़ क्योंकि आपको अच्छी mileage आपको turbo engine के अंदर मिल जाएगी तो अगर आप turbo engine के साथ भी जाते हैं तो आपको जादा दुख नहीं होगा जादा आपके pocket पे भारी नहीं पड़ेगा और अब cost effectively इस खर्चे को वसूल कर सकते हैं और जहां तक अगर मैं आपको suggest करूँ तो कभी भी heavy गाड़ी जो है आपको naturally aspirated engine में नहीं लेनी चाहिए और छोटे cylinder के साथ काफी लोग क्या कर रहे हैं जैसे venue की 1.2 liter का ले लेते हैं वो तो वहाँ पर उनको कही न कही performance का lag रहता है क्योंकि भाई venue जो है भारी गाड़ी है वहाँ पर आगर आप 1200cc का engine दोगे तो वहाँ पर वो उतनी performance आपको गाड़ी नहीं दे पाएगी जब भी आपको जरुत होगी तो city वगेरा use के लिए जो है वो engine ठीक है बट highway वगेरा पर आपको performance का lag रहेगा ये आपको थोड़ी बहुत दिक्कत रहने वाली है तो भाई ये थी मेरी एक video I hope आपको समझ में आई होगी और आपके थोड़े बहुत doubts जो है वो clear हो गए होगे पर इस video को end करने से पहले मैं आपको छोटा सा tip देना चाहता हूँ कि जब भी आप एक गाड़ी खरीदने जाएं तो हमेशा जो है अपनी requirement को consider करें अगर आपकी usage ज़ादा city के अंदर है bumper to bumper है तो वहाँ पर आप एक naturally aspirated engine को खरीब सकते हैं बढ़ जहाँ पर आपको performance चाहिए या फिर highway वगरा पर आपकी ज़ादा driving होती है या फिर आप driving enthusiastic है और आपको performance चाहिए जब भी आपको ज़रुत हो तो उस case में आप जो है turbo engine के साथ जा सकते हैं आपको performance भी मिलेगी आपको mileage भी मिलेगी बढ़ आपको reliability पे कही न कहीं compromise करना पड़ेगा वही पर naturally aspirated के अंदर आपको ज़ादा लंबी reliability मिल सकती है तो आप इस चीज़ को ज़्यान रख सकते हैं वाइल purchasing your car तो I hope आपके सारे doubts clear हो गए होंगे और अभी कोई अगर आपका question है इस वीडियो को देखने के बाद तो please मुझे reach out कर सकते हैं through the comment section मैं जल से जल उसका reply जिनी के आपको खोशुश करूंगा अभी के लिए thank you so much and thanks for watching the video